हेलो मित्रों, जय माता दे। मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि 11, 12 और 13 अप्रैल के दिन आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की ज़रूरत रहेंगे, क्योंकि इन तीन दिनों में आपके साथ कुछ बड़ा होने वाला है जिनसे आपके होश उड़ जाएंगे। इसलिए आपको विशेष रूप से सचेत और अपने परिवार को भी संभाल कर रखने के ज़रूरत रहेंगे। मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि अप्रैल के महीने के प्रारंभ से ही आपको अपने पैसों से जुड़े आर्थिक तंगियों का सामना करना पड़ रहा है। आपके खर्चे दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, जिनकी वजह से आप काफ़ी परेशान या व्याकुल भी हैं। परंतु आपको विशेष रूप से 11, 12 और 13 अप्रैल के दिन सावधान रहने होंगे। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको व्यापार के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिलेंगे, आपको अपने कार्य में किस्मत का सहयोग मिलेंगे और आपकी आर्थिक स्थितियों में तेजी से मजबूती होंगे। समाज में आप अपना सम्मान मान बढ़ा सकोगे और आपके घर बैठे बैठे आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आपके किस्मत चमक सकेंगे महादेव की कृपा से। आप लोगों को काफ़ी अच्छे और काफ़ी नए परिणामों की प्राप्ति होंगे, जिनके कारण आपके जीवन में एक नया सवेरा हो सकेंगे और आपके निजी जीवन में शुभ बदलाव होने वाले हैं। जीवन साथी के साथ आप अच्छे खासे तालमेल बनाकर रखोगे। यदि आप किसी तरह का निवेश करते हैं तो उसका आपको भविष्य में अच्छा खासा फायदा मिल सकेंगे और आर्थिक योजनाओं को अच्छी तरह से पूरी कर सकोगे। मित्रों, परंतु मीन राशि वाले जातकों को 11, 12 और 13 अप्रैल के दिन सावधान रहने होंगे। आपके धन संपत्ति में आकस्मिक वृद्धि होंगे, धन लाभ के अवसर दिख रहे हैं। आपके ऊपर चल रहे कर्ज को आप उतार सकोगे, आपके सभी अधूरे काम बनेंगे, आपका भाग्य चमक उठेंगे, आपको आगे जीवन का रास्ता मिल सकेंगे और अनेक प्रकार की नई नई सुख सुविधाओं की प्राप्ति भी होने वाली हैं। धन्य धान तथा संतान प्रेम संबंध इत्यादि आप स्थितियां अच्छी रहेंगे। आपकी विचारधारा आपको एक अच्छी सोच और अच्छी दिशा दिला सकेंगे।
आपके साहस और पराक्रम के साथ आप किसी कार्य को सफल बनाने में प्रयत्न कर सकोगे। यदि आप विद्यार्थी हैं और पढ़ाई लिखाई या किसी भी तरह के करियर से संबंधित कोई तैयारी कर रहे हैं तो आपको अच्छे लाभ मिलेंगे, धन लाभ की प्राप्ति होंगे, भाग्य आपका अच्छा साथ देंगे, कामकाज के क्षेत्रों में अच्छी सफलता मिल सकेंगे। माता पिता के संबंध आपके बेहतर हो सकते हैं तथा माता पिता का सहयोग भी प्राप्त होने वाला है। यदि आप वाहन या फिर भवन इत्यादि की प्राप्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपको सफलता निश्चित तौर पर मिलेंगे। करियर से संबंधित अच्छी सफलता प्राप्ति के योग बन रहे हैं। मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आर्थिक स्थितियां मजबूत बनेंगे, धन संबंधित परेशानियों से छुटकारा मिलेंगे और आपके सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगे। आपको कई क्षेत्रों से अच्छे फायदे मिलेंगे, अचानक धन प्राप्ति के अवसर मिलेंगे, आपकी अधूरी इच्छाएं पूरी होंगे। आपके घर पर अचानक से कोई नए मेहमान आने के योग दिख रहे हैं, जिनसे आपके परिवार की खुशियां दुगनी होती हैं। कार्य क्षेत्र में चल रही परेशानियां, आ रही बाधाएं दूर होंगे और बिजनेस के क्षेत्र में आपको नए ऑफर मिल सकते हैं। गृहस्थ जीवन में मधुरता आ सकेंगे, आपके सभी अधूरे कार्य पूर्ण होंगे। आप लोगों का समय बहुत ही शुभ है, परंतु विशेष रूप से 11, 12 और 13 अप्रैल के दिन मीन राशि वाले जातकों को सावधान रहने होंगे। धन कमाने के आपको कई नए अवसर मिलेंगे। जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट समाप्त होंगे और पारिवारिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगे। पुराने समय में किए गए धन निवेश का आपको वर्तमान में लाभ मिलेंगे। आप शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में बड़ी खुशखबरी प्राप्त करोगे और आपको अपने कार्यों में सफलता मिल सकेंगे। आपको अपना सच्चा प्यार मिल सकेंगे। आपके जीवन में दुगनी तेजी से प्रगति कर सकोगे और आपको आने वाले जीवन में सभी प्रकार के विनाशकारी शक्तियों का खात्मा हो सकेंगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि मीन राशि वाले जातकों को विशेष रूप से लाभ कमाने के मौके मिलेंगे। आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेंगे। आपको अपने लव पार्टनर का भरपूर प्यार और सहयोग मिलेंगे। व्यापार के सिलसिले में आपको किसी यात्राओं पर जाना पड़ सकता है। अविवाहित जातकों को विदेश से विवाह के रिश्ते आ सकेंगे। आपका पारिवारिक जीवन आनंदमय और खुशहाल बना रहेंगे। आपके सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होंगे। अगर आप कोई नया वाहन या घर खरीदना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए बेहद ही शुभ है। आपके परिवार में शांति और खुशी बने रहेंगे। आपके परिवार के सभी लोगों का स्वास्थ्य भी बहुत ही अच्छे रहेंगे।
यदि आप एक छात्र हैं तो आपके अध्ययन में बहुत अधिक महसूस करेंगे। जल्द ही आपको अच्छी खुशखबरी मिलेंगे, आपको कोई शुभ समाचार मिलेंगे। भाग्यवश रुके हुए काम तेजी से पूरे होंगे। मेहनत और लगन से काम कर सकोगे, आपको सफलता अवश्य मिलेंगे। कई मामलों में आप प्रगति कर सकोगे। परिवार के सदस्यों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। व्यापारिक कार्यों से यात्रा हो सकती हैं। सामाजिक प्रतिष्ठा का ध्यान रखकर कार्य करेंगे। आपको अपने स्वास्थ्य को भी लेकर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, अतः आप ज़्यादा से ज़्यादा लापरवाही न बरतें। आपको अपने आने वाले समय में शुभ कार्यों के साथ काफ़ी चुनौतियाँपूर्ण भी रहना पड़ सकता है और किसी कार्य क्षेत्र में कुबेर देव की कृपा मीन राशि वाले जातकों पर लगातार बने रहेंगे, जिनसे आपको अपने कार्य क्षेत्र के कार्य में तेजी से वृद्धि करते हुए काफ़ी अच्छे सफलता को प्राप्त करोगे। बेरोजगार लोगों को रोजगार और नौकरी मिलने के नए अवसर मिलेंगे। कुबेर देव की कृपा से आपको अपने जीवन में तेजी से बढ़ोतरी देखने को मिलेंगे, जिनसे आपकी आर्थिक स्थितियों को सुव्यवस्थित रूप से सुधारने में मदद मिल सकेंगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे। आपका भाग्य बदलने वाला है। भोलेनाथ के आशीर्वाद से जीवन की मुश्किलें दूर होंगे। आप अपना जीवन खुशीपूर्वक व्यतीत करेंगे। आपके इनकम बढ़ेंगे। अचानक आपका रुका हुआ धन भी आपको वापस मिल सकेंगे। ससुराल पक्ष से पूरा सहयोग मिलेंगे। आपको अपनी किसी पुरानी योजनाओं का अच्छा फायदा मिलेंगे। व्यापार में सुधार आने के योग हैं और मीन राशि वाले जातकों को हर कार्य में कामयाबी के साथ नई मिसाल कायम करने के सुनहरे अवसर मिलेंगे। आप अपने कामकाज को सही समय पर पूरा कर सकोगे। जमीन जायदाद और बिजनेस संबंधी मामलों में आपको मंदी देखने को मिल सकती है। ऐसे में आपको कठोर परिश्रम करने की जरूरत रहेंगे। महादेव की कृपा से आप काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे और जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अंत हो सकेगा। आपको पैसे कमाने के नए मौके मिलेंगे। आपको अपने जीवन में लंबे समय से रुके हुए पड़े कार्य को पूरा कर सकोगे। आपके पारिवारिक मतभेद दूर होंगे। रोमांस के अच्छे अवसर मिलेंगे। नौकरी पेशा वाले लोगों को अच्छे नतीजे मिलेंगे। भाग्य के सितारे आपके मजबूत रहने वाले हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप नया कार्य शुरू कर सकते हैं। आपको अपनी आय बढ़ाने के लिए कोई निर्णय भी लेने पड़ सकते हैं। आप लेन देन के मामलों में निवास का सहारा लोगे। आपको धनहानि के कारण हो रही परेशानियों से छुटकारा मिलेंगे। आप अपने बचत का कार्य कर सकोगे, जिनकी वजह से आपके रुके पड़े कार्य पूरे होंगे। आपको अपने जीवन में पुराने बिगड़े हुए रिश्तों को सुधारने के मौके मिल सकेंगे।
मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप नए कार्य को कर सकोगे, आपको कोई अच्छी खबर मिलेंगी। यदि आपने नए शहर में नौकरी के लिए आवेदन किया है तो आपको सफलता मिल सकेंगे। यदि आपको हाल ही में एक बड़ा वित्तीय लाभ मिला है तो आपके वित्तीय निर्णय लेने क्षमता से एक मौके मिल सकेंगे। आपको अपने आत्मविश्वास को बनाए रखने की जरूरत रहेंगे। आपको अपना सच्चा प्यार या मनचाहा जीवन साथी मिल सकेंगे। कुछ लोगों को आपसे किसी न किसी तरह की मदद की जरूरत रहेंगे। आपको अचानक आर्थिक योजनाओं को हाथ लग सकती हैं। इस दौरान आर्थिक रूप से आपको मजबूत बने रहेंगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि मीन राशि वाले जातकों को नई नई खुशियां मिल सकेंगे। आपको पैसों से जुड़े आर्थिक तंगियों से छुटकारा मिलेंगे। आप भावनात्मक रूप से काफ़ी अच्छे रहेंगे और नई योजनाओं को बनाने में आप काफ़ी सक्षम रहेंगे। मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप नई चीज़ों के बारे में जानकारियों को हासिल करने के लिए काफ़ी माहिर रहेंगे। आपको नई नई चीज़ों के बारे में जानकारियां हासिल होंगे जो आपके और आपके परिवार के लिए बेहद ही शुभ और काफ़ी लाभकारी रहने वाले हैं। मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप जो भी कार्य करेंगे उनमें आपको सफलता अवश्य मिलेंगे, परंतु विशेष रूप से आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत रहेंगे। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगल।